नमस्ते किसान भाइयों, मैं Vijay Kumbhar Tasgaon yash agro lab फिर एक बार आपका जो कम से कम खर्च में हम अंगूर की खेती कैसी करते हैं इसके बारे में हम जो बातचीत करते हैं इसमें आपका सभी का स्वागत करता हूं। मैं आज जो बात करने वाला हूं आपसे वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। वो जो है वो क्षार पड़ जमीन, यानी कि जिस जमीन में क्षार ज्यादा हो यानी कि चुनखड़ ज्यादा हो, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। बहुत जमीन ऐसी है कि इसमें चुनखड़ ज्यादा होती है, यानी कि उसको कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं। वो कैल्शियम कार्बोनेट ज्यादा होने के बाद वो जो द्राक्ष वेल हमारा पेड़ या कौन सा भी हमने क्रॉप लिया होगा तो वो पीला पड़ जाता है। मनी जो है फ्लावरिंग के वक्त तो ये छोटा भी छोटा भी रहता है, लंबाई नहीं मिलती, वो जाड़ा भी नहीं होता, घर भी ज्यादा नहीं बढ़ता, वो पूरा पीला दिखता है। और जैसा जैसा आगे हम जाएंगे तो वैसी काड़ी भी अच्छी नहीं बनती है और जो, अ, गुड़ी छटने के ब-, बारे, गुड़ी छटने के बाद जो मनी ज्यादा नहीं मोटा होता और लंबाई नहीं मिलती, उसमें गर भी नहीं मिल-, बढ़ता और बाद में हार्वेस्टिंग के बाद बहुत कम यील्ड मिलता है। तो इसके बारे में हम क्या करना चाहें, करना पड़ता है, इसके बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं। देखिए किसान भाई, चुनखड़ के हमने तीन पार्ट बना दिए, यानी कि 1 टू 5, 6 टू 10 और 11 टू 15, और 15 से आगे जो होगा वो उसके बारे में हम बात करेंगे। यानी कि पहले आपको सॉइल का टेस्टिंग करना पड़ेगा और टेस्टिंग करने के बाद हमारे जमीन में, अपने जमीन में क्षार यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि मुक्त चूना कितना है वो देखना पड़ेगा। इसका जो 1 टू 5 अगर चूना होगा तो उसमें सल्फर कितना डालना पड़ेगा, 6 टू 10, 10, 11 टू 15, इसमें हम सल्फर यानी कि ferrous sulphate, H two S O four यानी कि सल्फरिक एसिड कैसा कैसा देना पड़ेगा और कितना देना पड़ेगा, इसके बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा, मोटा होगा, लेकिन सुनिए पूरा, क्योंकि प्रॉपर काम चुनखड़ जमीन में कैसा करना चाहिए इसके बारे में हम सविस्तर चर्चा करने वाले हैं। हम्म?
देखिए, अगर एक वन टू फाइव अगर चुनकड़ होगी तो इसमें चिंता करने की कोई भी ज्यादा जरूरत नहीं। इसको हम सुपर फॉस्फेट भी यूज कर सकते हैं, मैग्नीशियम सल्फेट भी यूज करते हैं और ज्यादा वापर सल्फर यानी कि गंधक का ज्यादा वापर करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन इस जमीन में आपको गाँव खत यानी कि शेण खत जो गोबर जो होता है वो ज्यादा डालना पड़ेगा। इसको गांडूल यानी कि अर्थवर्म का जो खत होता है वो भी डालना पड़ेगा। इसमें हमें धेंचा करना पड़ेगा, ताक करने की जरूरत नहीं है, ताक करने का नहीं, इसमें हमें धेंचा करना चाहिए। इसमें हमें नींबू पेंट या करंज पेंट या शेंग पेंट ये भी यूज किया तो अच्छा तरीके से आपको अच्छा तरीके से हमें बंच की फुगन मिलती है। इसमें फास्फोरस कम मिलता है ऐसी जमीन में और झींक फेरस भी कम मिलता है, इसलिए हमें लंबाई और जाड़ी अच्छी तरह से नहीं मिलती। इसमें अगर हमने बैक्टीरिया का यूज ज्यादा किया तो भी हमें ज्यादा फायदा हो सकता है। देखिए, अगर चुनकड़ थ्री टू फाइव यानी कि वन टू फाइव होगा तो इसमें एलिमेंटल सल्फर यानी कि जो गंधक बोलते हैं हम, वो गंधक साल में दो बार पच्चीस पच्चीस यानी कि twenty five twenty five K G हमें डालना पड़ेगा, दो छटनी को दो बार। अगर हमें सिक्स टू एट चुनकड़ है तो इसमें हमें कम से कम पचास केजी सल्फर दोनों छटनी को अलग अलग सा डालना पड़ेगा। ठीक है, और नाइन टू फिफ्टीन अगर उससे ज्यादा होगा तो हमें कम से कम सौ सौ एक सौ पच्चीस यानी कि hundred to one twenty five KG तक हमें गंधक यानी कि सल्फर डालना पड़ेगा। और एक बात ध्यान से सुनिए, सल्फर कितना डालना वो मैंने बता दिया। और एक बात ध्यान से सुनिए, हमें इसमें टेन परसेंट से ज्यादा अगर हमें eight to ten, ten to eleven to fifteen, eight percent से ज्यादा अगर हमें हमारी जमीन में अगर चुनखड़ ज्यादा होगा तो हमें सल्फ्यूरिक एसिड का यूज करना पड़ेगा। एट नाइन टेन अगर सल्फ्यूरिक एसिड होगा तो पहले तीस दिन में हमें दो बार दो दो litre H two S O four drip में से छोड़ना पड़ेगा। इलेवन टू फिफ्टीन होगा तो हमें three litre H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड ड्रिप में से छोड़ना पड़ेगा। और थ्री टू फाइव होगा तो हमें ज्यादा से ज्यादा single one litre H two S O four कम से कम एक बगीचे थर्टी डेज के पहले दो बार छोड़ना पड़ेगा। बस इतना ही एच टू पर छोड़ना है। लेकिन एच टू पर छोड़ने का जो तरीका है वो तरीका बहुत इंपॉर्टेंट है। वो ऐसा है, 100 लीटर पानी में ज्यादा से ज्यादा 100 M L H two S O four डालना पड़ेगा, यानी कि 1 लीटर एच टू एस ओ फोर हमें छोड़ना है तो कम से कम 1000 लीटर पानी हमें लेना पड़ेगा और उसमें 1 लीटर एच टू एस ओ फोर डाल के वो पानी हमें ड्रिप में से छोड़ते जाना है। 2 लीटर एच टू एस ओ फोर छोड़ने के लिए कम से कम 2.5 या 3 घंटा लगना चाहिए। हम जो 200 लीटर में 2 लीटर डाल दिया और ड्रिप में से छोड़ दिया तो वैसी वो जो सिस्टम है वो गलत सिस्टम है। ध्यान में आया? एच टू एस ओ फोर अगर हमें ड्रिप में से छोड़ना है तो 100 लीटर पानी को ज्यादा से ज्यादा 100 एम एल आपको एच टू एस ओ फोर छोड़ना पड़ेगा। उससे ज्यादा एच टू एस ओ फोर छोड़ने की जरूरत नहीं और छोड़ना भी नहीं है, क्योंकि जमीन में एसिड ज्यादा बन जाता है और जिसके, जिस कारण हमने एच टू एस ओ फोर छोड़ा है, किस लिए, जमीन में जो कैल्शियम कार्बोनेट वो न्यूट्रल होना चाहिए, जमीन में जो क्लोरीन और जो क्षार है वो जल जाना चाहिए और जलने के लिए पानी ज्यादा छोड़ना चाहिए और वो कम पीएच का पानी ज्यादा दूरी तक जाना चाहिए। ध्यान में आया? इसीलिए जो पेड़ है वो पेड़ के आजू बाजू अगर आपको पहले वाटर होल्डिंग कैपेसिटी और वाटर रिलीजिंग कैपेसिटी चेक करनी पड़ेगी सॉइल टेस्ट करने के बाद। इससे क्या होगा, जो हमने एच टू एस ओ फोर छोड़ा है, जो कार्बोनेट्स, कैल्शियम कार्बोनेट्स और जो भी का क्षार, क्लोरीन जो भी कुछ है वो पिघल के बाजू निकल जाएगा। ध्यान में आया? एच टू एस ओ फोर छोड़ने का तो है तो इस तरह से ऐसा छोड़ना है। दूसरे एक बात ऐसा है, अगर हमारे जमीन में फेरस सल्फेट का वैल्यू पहला चेक करना चाहिए। फेरस सल्फेट की वैल्यू क्षारपड़ जमीन में यानी कि चुनकड़ जमीन में बहुत कम होती है, इसीलिए हमें फेरस सल्फेट जो छोड़ना है तो छोड़ने का तरीका मैं आपको बताता हूं। कितना छोड़ना है वो आपको सॉइल और लीफ टिश्यू एनालिसिस करके ही बताना पड़ेगा कि आपका कितना फेरस सल्फेट ड्रिप में से छोड़ना चाहिए। लेकिन फेरस सल्फेट छोड़ने का तरीका ऐसा है, 200 लीटर पानी 10 या 20 केजी जो कुछ भी आपके पिटियल एनालिसिस के हिसाब से जो आया है वो 10 केजी हमने पकड़ा तो 10 केजी फेरस सल्फेट डालना है। अच्छी तरह से मिक्स लेना है। अभी फेरस सल्फेट जो मिलता है वो, आ, वाटर सोल्यूबल भी मिलता है, तो वो घुला लेना है उसमें 200 लीटर पानी में। इसमें 1 केजी गुड़ और 1 केजी यूरिया डालना है और डीकम्पोजर की बैक्टीरिया डालना है, कम से कम 20 या 30 लीटर।
ये जो मिश्रण हमने तैयार किया वो अच्छी तरह से घुला लेना, तीन चार दिन, तीन चार दिन के बाद उसको ड्रिप में से छोड़ देना है। ध्यान में आया? फिर छोड़ने, सल्फेट छोड़ने का तरीका मैंने आपको बता दिया। और एक बात ऐसी है, जिस जमीन में दस परसेंट से ज्यादा अगर चुनकड़ होगी तो उसको डीकम्पोजर का वापर ज्यादा से ज्यादा कर लो, आपको कौन से भी केमिकल की ज्यादा यूज करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये मेरा दावा है आपसे। हम्म, तो डीकम्पोजर तैयार करने का तरीका जो है तो अगले वीडियो में बताया मैंने, पिछले वीडियो में बताया। सादा सिंपल सा तरीका है, एक हज़ार लीटर पानी लेना है, उसमें डीकम्पोजर डालना है, दो तीन के जी गुड़ डालना है, उसको अच्छी तरह से मिक्स करना है, पाँच छः सात दिन उसको घुलाना है। घुलने के बाद उसको आम्बूस स्वीट ऐसा उसको स्मेल आएगी, वो स्मेल अगर आएगी तो उसमें से आठ सौ लीटर पानी ड्रिप में से छोड़ देना है। दो सौ लीटर में फिर आठ सौ लीटर पानी डालना है, ये और गुड़ एक दो तीन के जी डालना है और फिर उसको घुलाना है। बस ऐसे तरीका आप करते जाओ, डिकम्पोजर अपने आप तैयार होते जाएगा। और एक बात ऐसी है, इसको पानी अच्छी तरह से छोड़ना चाहिए, यानी कि पानी कम भी पड़ना, कम भी पड़ना नहीं चाहिए और ज्यादा भी ज्यादा, ज्यादा भी होना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर जिस जमीन में चुनकड़ जमीन में पानी अगर ज्यादा हो जाएगा तो भी प्लांट पीला हो जाता है और कम पड़ेगा तो भी पीला हो जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है वाटर मैनेजमेंट करना। वाटर मैनेजमेंट करने के बारे में आपको फिर एक बार बताता हूँ आपको कि वाटर होल्डिंग और वाटर रिलीजिंग कैपेसिटी दोनों चेक कर लो। चेक करने के बाद ही उसको पानी कितना लगता है वो देख लो और उस हिसाब से वाटर मैनेजमेंट कर लो, कर लो। किसान भाई, मैंने आपसे गुजारिश किया है कि कम से कम खर्चे में खेती का अंगूर की करने का प्रयास करो। आती है सौ परसेंट कम से कम खर्चे में आती है। अगर आप किशमिश बना रहे हो यानी कि बेदाना कर रहे हो तो ज्यादा से ज्यादा दो चटनी का खर्चा आपको ज्यादा से ज्यादा एक लाख रुपए आना चाहिए। उससे ज्यादा अगर आपका खर्च जाता है उसमें लेबर, खत यानी कि फर्टिलाइजर्स और पूरा इंसेक्ट और पेस्टिसाइड उसमें आना चाहिए, आता है। मैंने आपसे कई बार बोला है कि ज्वारी और हरबरे को जितना खर्चा आता है उससे कम खर्चे में अंगूर की खेती आती है, आती है सौ परसेंट आती है। कैसी आती है? हमारा जो ऐप है वो ऐप भी आप ले लो, ऐप में से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, फेस टू फेस आपका और मेरा संवाद भी हो जाएगा, बातचीत हो जाएगी। मैंने जो अभी बात की वो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.